Ritika.
हाँ सर।
चार बज गए हैं, फ्राइडे है, ना टीम बॉन्डिंग एक्टिविटी हो रही है, ना कुछ स्नैक्स है, तुम कर क्या रही हो?
क्या सर, अब हमेशा हम दम शरास्त नहीं खेल सकते ना। स्नैक्स बहुत ज़्यादा ओवर प्राइसिंग है और इतने टेस्टलेस होते हैं कि मज़ा भी नहीं आता, हमारा ही नुकसान है उसमें भी।
मुझे बैंगलोर के टॉप तीन समोसा वेंडर अभी चाहिए, उनके समोसा मैं टेस्ट करके बताऊंगा कि तीन में कौन से समोसा में बटेंगे। Please order it right away.
Okay.
इतना ऑयली समोसा, ये क्या इतना सूखा समोसा, ये क्या समोसा ला रहे हो तुम यार? और तीसरा वाला समोसा लेके आओ, क्या समोसा है ये? वाह, अरे Nidhi.
जी सर।
ये समोसा के फाउंडर्स कौन है?
सर इनके फाउंडर सर Nidhi Singh और Shikhar Singh हैं।
तो इन लोगों को अभी तक अपने अपने शो में नहीं बुलाया क्या?
हाँ, भेजने वाले ही थे अभी।
मेरे को ये लोग चाहिए अपने नेक्स्ट शो में।
ठीक है सर, अभी भिजवाता हूँ।
अभी कॉल लगाओ। आज के एपिसोड में तो आपको पता ही चल गया होगा कि कौन लोग आ रहे हैं। Nidhi एंड Shikhar ने Samosa Singh को अपना दिल और दिमाग ही नहीं बल्कि स्ट्रगल और हसल का भी एक नया नाम दिया है। अपने वेल पेड जॉब को छोड़ने से लेकर अपने घर को बेचने तक सब कुछ दांव पर लगाया अपने क्रिस्पी और टेस्टी समोसा के लिए। इनके लाजवाब समोसा को तो चख ही लिया है, तो आइए जानते हैं इनके स्ट्रगल, डाउनफॉल और वेल फंडेड Startup के बारे में। Let's welcome Nidhi and Shikhar in talk with Abhishek. So guys, कैसा टेस्ट कैसा है अभी इसका?
तीन आज चार बार लिए हैं, मस्त है समोसा।
हम्म। अपना ऐसा आता है सही में?
काफ़ी अच्छे समोसे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छा है overall.
I am from North India, Lucknow, and we have three different street food and samosa is the best thing.
Yes, and today we also have a pyaz kachori.
Yeah, yeah.
तो आपका
प्याज कचौरी मेरी फेवरेट है।
वो स्पाइस थोड़ा सा इधर यहाँ पे बेंगलोर में मिलता नहीं है। बेंगलोर का जो वाटर है उसमें उस टाइप का samosa कचौरी आप नहीं बना
एक्चुअली ये जो बात है ना, ये बिल्कुल सच है।
हाँ, तो सच बोला ना।
राजस्थान जाते हैं ना, तो जो राजस्थान का पानी है ना, is actually very very different.
वही अलग है। अच्छा, मैं इसका एग्जांपल देता हूँ। जैसे आप आलू की बात कर लो, वो उगते हैं तो वहाँ पे अलग डिफरेंट है, वहाँ पे, यहाँ पे अलग है, तो इसलिए वो टेस्ट मैच नहीं कर पाते हम लोग यहाँ पे।
Tomorrow we are opening at Sarjapur.
तो फिर आपने बताया नहीं, हम किसी को भेजते?
हमने तो आती है, पूछा था बीहाइव में बताओ जरा।
हाँ हाँ, we want to open here also.
We can open here.
क्योंकि जो मजा इमीडिएट फ्राई करके समोसा खाने का है, चाट ही तो सबसे ज्यादा मजा आता है ना, दही भल्ला, पापड़ी चाट, टिक्की छोले, कचौरी छोले, यही
दोनों guys, thank you so much.
Hello ma'am, welcome to the show.
Thank you Abhishek.
Welcome to the show.
Thank you.
क्या हाल है सर?
Very good.
मैम आप बताइए।
Nidhi, Shikhar.
आप दोनों? <laughs> नहीं नहीं सर मैडम ठीक रहेगा।
नहीं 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 सर मैम नहीं प्लीज़।
नहीं नहीं सर, मैं बहुत भारी हो जाता है।
ठीक है मैम, मैं आपसे पहला सवाल पूछता हूँ, आपसे पहला सवाल है मेरा कि आपने Samosa Singh स्टार्ट करने से पहले, मतलब अभी सात साल हो गए राइट? और सात साल के पहले आपने बहुत जॉब करी है, लंबे टाइम तक जॉब करी है। आज का जो हम यूथ देखते हैं राइट, जब हम बात करते हुए आ रहे थे, जो तीन महीने, छः महीने या आठ महीने में बोर हो जाता है, आपने इतने लंबे टाइम तक, आपके लिए क्या Motivation रहा कि आप एक लंबे टाइम तक जॉब करो, पर एक लंबे टाइम तक एक ही Business में रहो, एक ही चीज़ करो, तो ऐसा क्या Motivation था आपके लिए?
देखिए, सबसे पहले आज का यूथ एक्चुअली बहुत डिफरेंट है, चेंज हो रहा है। इनफैक्ट ऐसा नहीं है कि हम बहुत डिफरेंट जनरेशन हो गई है। बिटवीन फाइव इयर्स के गैप में ही I am seeing a lot of change. सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमारे मेरे लिए था, I joined a very small company. It was kind of a startup in India and it was a healthcare company. I joined as one of their 10th employee and um, I stayed in the company for almost 10 years. Same company, yes.
दस सालों तक आप एक सेम कंपनी में थे।
To be precise, it was nine years, nine months and I quit the job. तो आई थिंक uh, किसी भी, सबसे पहले मैं अपना अपने एक्सपीरियंस से बताती हूँ, the thing that made me stay and grow in that company was कि कुछ भी मोनोटनी नहीं था। Every day was a new learning experience. मुझे फर्स्ट डे जॉब में when I used to report to the founders, ये बोला गया था for first two years don't think about money, just think about learning. And actually it is true. अगर आप हर दिन कुछ नया लर्न करना चाहते हो, मल्टी डिसिप्लिनरी, उसमें आपको यू नो मल्टी डिपार्टमेंट, उसमें एक्सपोजर होता है। जैसे अभी मैंने आपके ऑफिस में देखा, आपने खुद बोला कि team is full of energy. आज की जेन ज़ी कभी कुछ लर्न करना चाहती है, कभी कुछ। अगर ये कोई कंपनी आपको ऑफर करती है, आई डोंट थिंक आपको थोड़ा सा भी ऐसा लगेगा कि आप एक ही रूटीन में या एक ही रट में फिक्स्ड हैं। मुझे जब मैं साइंटिस्ट की जॉब, जब just after during college one of the internship में मुझे किसी ने बोला वो please join this big pharma company, और मैंने उनसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा मेरा जॉब क्या होगा? कह रहे हो इतना आपको सोचना नहीं है कि एस ओ पी टांग दी जाएगी, सुबह आओ शाम का <laughs> वही एस ओ पी फॉलो करो। वो मेरे लिए था ही नहीं, मैंने कभी उसको फिर इम्प्लीमेंट भी नहीं किया। और जहाँ तक रही last seven years of Samosa Singh, मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा रोलर कोस्टर कभी किसी हर Entrepreneur ये बोलता होगा, बट मुझे ऐसे लगता है कि मेरी लाइफ तो बिल्कुल ही ऐसे है, मतलब it's like <laughs> growth is never linear.
I think it's same for everyone.
नहीं तो Motivation कोई फैक्टर था क्या आपके लिए लाइफ में कि मतलब मेरे को यहीं रुक के रख के दस साल काम करना है?
देखिए, मेरे लिए Motivation इज़ बीइंग प्रोग्रेसिव। जो मैं आज कर रही हूँ, अगर मैं आज से छः महीने बाद भी वही चीज़ कर रही हूँ, चाहे वो मेरा स्टेटस ऑफ लिविंग हो, चाहे वो मेरा तरीका ऑफ यू नो ग्रोथ हो, लर्निंग हो, ये सब कुछ हो, अगर वो इम्प्रूव नहीं हो रही, इवॉल्व नहीं हो रही, तो मेरे लिए कोई Motivation ही नहीं है। Because according to me success का एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट है, there should be some progression in your life at all aspects, right, personal, professional, everything. And that company offered me. I used to travel to the world, I used to meet with new people, understand कि मार्केट में क्या नया हो रहा है. So I think motivation was all around me.
तो ये सारी चीज़ें आपने पेरेंट्स से सीखी थी या फिर जब आप आपने अपनी पढ़ाई पूरी कर ली, उसके बाद में ये सब चीज़ें सीखने लगे?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि it was related to parents because my parents are well set into मतलब it's belong to a job family. जैसे my mom, she was working in a school, private, the government school as a teacher, and yes obviously she grew to the level of a principal and फिर वो रिटायर हुए। My dad on the other hand is a lawyer, so yes उनके अंदर नए न्यू केसेस I am sure. कभी भी हमने लाइफ में ना कुछ सेम चीज़ करी नहीं, we keep experimenting a lot in multiple aspect, so there was always that fun, change, progression always there. So ऐसे कोई मोनोटनी आई नहीं।
तो Shikhar साहब, एक बहुत अहम सवाल मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ, आपके लिए पूछता हूँ मैं, आपके पास क्या माइंडसेट था कि आपकी वाइफ भी आपके साथ ऐसे Entrepreneur काम करे, या इन्होंने आपको Motivation दिया, या आपने उनको Motivation दिया, या दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग कैसे हुई, फिर आपका वर्क लाइफ बैलेंस कैसे स्टार्ट हुआ?
सी, सबसे पहले तो हम दोनों बहुत टाइम से एक दूसरे को जानते हैं। I think we met 20 years back,
Almost 19 plus years.
बीस साल <laughs> पूछना पड़ता है क्योंकि गल- गड़बड़ हो जाती है वो कई बार। तो 20 साल से एक दूसरे को जानते हैं, तो एक केमिस्ट्री तो मतलब कॉलेज टाइम से बिल्ट हो गई थी हमारे बीच में। पहले I went for higher study, she went for job. तो I have experience in corporate for 6 years. तो उसके बाद मैंने फिर जॉब स्टार्ट करी and then but I was not happy. मेरा शुरू से ही जब मैं during my Hyderabad when I was studying that time, तो तब से मेरे मन में था कि मुझे कुछ करना है, अपना Business करना है। पता नहीं था क्या करना है। तो उस टाइम पे काफ़ी आइडियाज़ आए, तो ये समोसा
पर Entrepreneur बनने का आपका सपना था या फिर कुछ करना?
Entrepreneur नहीं, मेरे को बस उस टाइम पे Entrepreneurship का कुछ पता नहीं था, मुझे कुछ नहीं पता था Startup क्या होता है। आई थिंक तब उस टाइम पे इतना था भी नहीं, तो बस ये था कि Business करना, Business, हाँ, बस इतना था कि खुद का
अच्छा, ये, ये Business करना
कुछ अपना करना है।
करना है, अपना Business करना है, जॉब में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है।
और मेरा उल्टा था,
और आपको जॉब करनी,
हाँ हाँ, बिकॉज आई थिंक उसका एक वन ऑफ द रीज़न इज कि मेरी like family is also like partly from business, partly from,
मुझे आई वाज हैप्पी।
आपकी फैमिली Business से बिलोंग करती है?
हाँ मेरी फैमिली Business की है, बट अभी जो जनरेशन आ रही है वो Business कर नहीं रही है, कुछ जॉब में चली गई। आई ऑल्सो स्टार्टेड जॉब, अब तो मिक्स हो गया बिल्कुल, बट जो हमारी लीनिएज है पूरी Business बैकग्राउंड का है, because I have been born and brought up in business background, तो Business करना था।
पूरा Business बैकग्राउंड है।
तो देन दिस समोसा का आइडिया आया कि समोसा पे कुछ करते हैं। दैट बिगिनिंग बेसिकली मेरा एक चीज़ ये हमारे अंदर एक ट्यूनिंग रहती थी कि अगर मुझे कुछ भी नया करना है, कुछ भी करना है, आई हैव अ हैबिट कि I will consult her first कि यार ये करना है, ऐसे करना है, व्हाट डू यू थिंक। तो उस टाइम पे भी मैंने लाइक, uh, आस्क्ड हर के समोसे का करना है, कैसे करना है, but she laughed at that time obviously, क्योंकि मैं as a scientist I was doing biotechnology, scientist के लिए जॉब भी मिल गई थी मेरे को उस टाइम पे। तो ठीक है, उसने बोला कि नहीं नहीं अभी छोड़ो, आ, अच्छी खासी जॉब मिल रही है वो करो, Business पूछना, और वो भी समोसा क्या बेचोगे भी, साइंटिस्ट बनना है तो हलवाई के हलवाई की तरफ भी जा रहे हो,
नहीं, मैं भी मेरा सवाल यही पूछने वाला था थोड़ी देर बाद, आप आंसर कर रहे हो पहले ही।
और पापा मेरे शादी के लिए मानेंगे ही नहीं, मतलब साइंटिस्ट में तो फिर भी स्कोप है, और, अ, समोसे की शॉप तो आउट ऑफ पिक्चर,
राइट।
स्कोप ही नहीं है। तो वो तो इट्स लाइक कोई भी शायद लड़की का के फादर नहीं माने, <laughs> कोई भी नहीं माने।
कोई भी नहीं बनेगा, क्या समोसा बनाएंगे, कैसे करेंगे?
तो फिर and I have to convince her, क्योंकि हमारे में ये एक टेंडेंसी है कि अगर मेरे को ये लगता है अगर मैंने उसको कन्विंस कर लिया, दिस मीन्स ठीक है बिजनेस जिस डायरेक्शन में जा रहा हूँ एटलीस्ट आई एम, मेरा एटलीस्ट एक वो है कि ठीक है अगर कल फेल भी हो गया तो आई हैव हर सपोर्ट, क्योंकि कल मोस्टली फैमिलीज़ के अंदर यही प्रॉब्लम रहती है कि you start a business, failure हो गया तो वो पहले ही वो टक्कर चलती रहती है घर में, तो और ज़्यादा बढ़ जाती है।
घर वाले तो बोलते ही है कि तुम तो फेल ही होने वाले हो, तुम कुछ भी करोगे फेल हो जाओगे।
घर वालों घर वालों ने तो तब भी बोल दिया था कि तुम्हें जो करना है अपना आप करना है, तुम्हारी खुद की लाइफ है, फेल हो गए तुम फेल हो गए, हमें कुछ नहीं लेना, तुम्हें शादी करके सेटल कर दिया, हाँ शादी करके सेटल कर दिया तो बस ठीक है हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म।
क्योंकि शायद उन्हें कहीं पे पता भी था कि
And I think it is correct on their behalf also कि ठीक है उन्होंने अपना रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कर दिया, हमारी बारी है, तो ठीक है रिस्क तो लेना था एंड शी वॉज कन्विंस्ड।
राइट।
तो उस टाइम पे हमने डिसाइड करा कि I will first leave the job and then Samosa Singh start करेंगे, यू कंटिन्यू, क्योंकि कुछ पैसा तो चाहिए था घर में। जब मैंने छोड़ी थी उस टाइम पे कुछ और कोई सोर्स नहीं था अपार्ट फ्रॉम सैलरी, तो then I started and she was working. तो एक साल तक I think she work.
because Shikhar quit the job just with the idea. Samosa se name was also
हाँ शुरू भी नहीं हुआ था,
अच्छा, नहीं था,
not, uh, coined.
नाम नहीं था, सिर्फ पता था समोसे में करना है, जगह नहीं थी, नाम नहीं था, कुछ नहीं था। फिर मैंने लोकेशन हंटिंग स्टार्ट करी, धीरे धीरे वो शुरू करा। फिर एक साल बाद देन शी स्टार्टेड कि ठीक है, फिर मेरे को लगने लगा कि नाउ इट्स टाइम, क्योंकि ये पता था कि करेंगे दोनों ही इसी में करेंगे, if everything goes well. Obviously अगर नहीं चलता तो तो, तो कोई पॉइंट ही नहीं था, मे बी उस कुछ और करते हैं, बट रुकते तो नहीं ऑब्वियसली।
नहीं करता।
तो फिर जब एक साल बाद लगा कि हाँ अब ठीक चल रहा है, everything is on, at least एक पेस पकड़ लिए बिजनेस में, फिर मैंने बोला कि ठीक है यू आल्सो ज्वाइन।
Basically, Shikhar quit the job, uh, a year before starting Samosa Singh. So, मतलब it took him, it, it took us almost 8-9 months to formalize everything and start. So start होते ही within 2-3 months, I
मेरे को आप ज़्यादा एक्साइटेड लग रहे हो अभी, आप Samosa Singh की बात करते हुए ज़्यादा।
अभी मेरा एक्साइटमेंट पास ऑन हो गया।
अच्छा, सारा एक्साइटमेंट बात करिए, आप पैशन आपका लग रहा था, आपने बोला मेरे को समोसा बनाना है, मेरे को बेचना है, पर अभी आप मैम ज़्यादा एक्साइटेड लग रहे हो, तो बिजनेस सक्सेसफुल लगे इसलिए या फिर
नहीं, it's, it's, uh, our DNA are very different. हम दोनों बिल्कुल opposite है, very opposite. I'm very expressive, he is very less expressive, very less expressive.
तो फिर आपका पहला एक्सप्रेशन कैसा था जब आपने समोसा का आइडिया दिया था?
मैंने फ़ोन काट दिया था।
तो तो मना कर दिया था कि नहीं है।
मैंने फ़ोन, मैंने पहले तो कुछ बोला ही नहीं कि मतलब बोल भी क्या रहे हो। And then I said take a break and I just, I just disconnected, nothing.
तब आपकी शादी हो चुकी थी या नहीं हुई थी? तब नहीं हुई थी।
It was just the idea when he was studying the masters.
Getting his stipend, doing so well.
उसके तो दो साल बाद we got married after that after idea
आप जब आपने start after idea जब आपने Business सेटअप कर लिया उसके बाद नहीं होता।
नहीं नहीं Business तब तक नहीं हुआ था। तो फिर शादी हुई, शादी के बाद पाँच साल मैंने जॉब करी, उसके बाद स्टार्ट करा।
Idea came to us long time back, long back, but this idea stayed with us. इतना easy नहीं था for Shikhar also to get convinced कि for a product like samosa we can do it. बार बार ये question आ रहा था कि अगर ये इतना lucrative idea है तो अभी तक किसी ने क्यों नहीं किया?
राइट
और बर्गर्स है, बिरयानी है, पिज्ज़ा है, इंडियन स्ट्रीट फूड क्यों नहीं है? नथिंग ऑर्गेनाइज क्यों नहीं है? हलवाई शॉप्स हैं, हल्दीराम्स है, बीकाजी है। It's like something we grown up with, but why is nothing something new age? Obviously ये पहला क्वेश्चन देखिए आता ही है मन में। एंड उसके बाद ये भी पता था जब दोनों की शादी हुई, शादी होके आके बैंगलोर जैसे सिटी में where everything is so expensive, we had a little tough marriage as an intercaste tough marriage, but finally once we got married we had to settle everything on our own.
Right
घर मतलब रेंट पे था, सब कुछ रेंट पे था, धीरे धीरे अपना बिल्ड करना,
मतलब टोटली बूट स्टेप है आपका, मतलब ये
सब कुछ
हाँ जब स्टार्ट करा था ओबियसली तब बूट स्ट्रैप ही किया था पूरा।
कंप्लीट बूट स्टेप किया है।
हंड्रेड परसेंट अपना सारा कुछ लगा के।
घर वर बेच के पूरा।
अभी मैकडोनल्ड और पिज़्ज़ा हट अपने आप को रियल एस्टेट कंपनी बोलते हैं, राइट? आपने भी केस स्टडीज़ पढ़ी होगी, आप भी अपने आप को उसी डायरेक्शन में लेके जाना चाहते हो या फिर
हम रियल एस्टेट ओन तो नहीं करेंगे लाइक मैकडोनल्ड्स ने किया था बट हाँ मैकडोनल्ड्स जितनी बड़ी तो बनना चाहते हैं।
पहले तो आप कितने समोसे खाते हो दिन में?
एक तो हो जाता है डेली का, क्योंकि टेस्टिंग चलती रहती है तो कुछ ना कुछ आता है, तो एक यू कैन अज्यूम एक तो हो जाता है।
बट हमें से ज़्यादा रिसर्च किसी ने नहीं करी होगी समोसे पे। <laughs>
मैं तो और इलोबरेट करूँगा तो कैसे सर्च करी, क्या किया और क्या सोच रहे हो अभी आप?
देखिए जब आइडिया आया तब तब भी आइडिया सेम ही था कि एक सिंपल प्रोडक्ट समोसा, इसको थोड़ा स्टैंडर्डाइज करना है। आज मैकडोनल्ड्स, डोमिनोज सबसे सक्सेसफुल इसलिए है, वो सबसे टेस्टी पिज़्ज़ा है या सबसे टेस्टी बर्गर है, वो इसलिए है क्योंकि कस्टमर को पता है कि what to expect out of the brand. The minute वो मैकडोनल्ड्स देखते हैं उनको पता है they will get a good quality, good hygiene वाला एक reliable brand with a good taste, something that resonates with everybody and they can relate to it.
Right, absolute right
Everybody knows that. But we wanted the same experience with samosas. आज समोसा क्या है, हर हलवाई बनाता है, किसी दिन उसकी फिलिंग में मसाला ज़्यादा है, किसी दिन कम है, किसी दिन मिर्ची कम ज़्यादा हो गई, कभी क्रस्ट मोटा हो गया, कभी पतला हो गया। We also wanted to create a consistent experience, क्योंकि समोसे जैसा इतना सिंपल प्रोडक्ट बहुत डिफिकल्ट है एक हर किसी के टेस्ट पैलेट को चेंज करना। इनिशियली तो हम मार्केट स्टडी करते थे, हर कस्टमर से पूछते थे फ्री में खिला के। आज एक कस्टमर बोल रहा हूँ मेरे लिए परफेक्ट है, दूसरे के लिए उसमें नमक कम है। तो इसीलिए हमें ये तो समझ में आ गया कि हम हर किसी के टेस्ट को तो नहीं वो कर सकते, but we have to come up with a consistent product, consistent flavour जो सबके साथ रेजोनेट करे। तो स्पाइस लवर्स के लिए स्पाइसी वेरिएंट है, टिपिकल पंजाबी एक वो है, एक Samosa Singh का अपना हमारा खुद का एक वर्जन ऑफ आलू मसाला है जिसके अंदर अलग टाइप का मतलब हमारा अपना बेसिक आलू और ये सब है। पंजाबी समोसा है, वेजी स्पाइस है, तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट वर्जन हमने क्रिएट किया। बट हमारा एग्जैक्टली मैकडोनल्ड्स के मॉडल पे है कि फ्राई होता है just at the sight of the customers, just at the time of order, लेकिन फिर भी प्रोडक्ट की कंसिस्टेंसी है because everything is done centrally.
right. तो मतलब मेरे को यहाँ पे आपसे ये सीखने को मिल रहा है अभी कि आपका प्रोडक्ट है, आपको आपके प्रोडक्ट को मार्केट में किस तरह से प्रेजेंट करना है क्या पोजीशन करना है वो आप पे डिपेंड करता है, ना कि कस्टमर पे।
मतलब इट्स लाइक कि we have tried to tweak it. जैसे अब हमने मुंबई में लॉन्च किया है तो वहाँ पर people like the curd based things more because weather ऐसा और वहाँ पे इतना नहीं है, तो वहाँ पर हमने थोड़े अलग वेरिएंट्स निकाले हैं।
Okay.
In Hyderabad people have that spicy palate, तो उनके लिए कुछ एक अलग वेरिएशंस है, स्पाइसेस हैं। लेकिन फिर भी हमारी पाँच से छः वेराइटीज़ ऐसी हैं जो पैन इंडिया हमारी कंसिस्टेंट फ्लेवर्स है, जो मोस्टली लोगों के साथ रेजोनेट करती नहीं,
अभी आपकी कितनी फ्रेंचाइजीज है?
फ्रेंचाइजी अभी नहीं, और
कुछ भी नहीं है, आपका सारा ओन है। तो आप पैन इंडिया में कैसे इस मॉडल को रन करते हो?
अभी हमारा सारा सेंट्रली ड्रिवन है, जैसे मैकडोनल्ड्स, पिज़्ज़ा हट और इन सब का होता है कि सेंट्रली एक किचन रहती है जहाँ से सारे प्रोडक्ट बनते हैं, नाइन्टी परसेंट रेडी हो जाते हैं, फिर उसके बाद वो सोर्स होते हैं to all the location, hub and spoke model. फिर वो जब फ्रंट एंड पे जाते हैं वहाँ पे फाइनल प्रोसेसिंग हुई प्रोडक्ट की and then it goes to
फाइनल आएंगी
तो हर सिटी में आपका एक वेयर एक प्रोडक्शन हाउस होगा।
warehouse रहेगा। नहीं, production house is at one place. अभी हमारा जो करंट है बेंगलोर में है, यहाँ से हर सिटी में भी है वो वेयर हाउस। सो वेयर हाउस में इज़ अ स्टोरेज, तो वहाँ से further it get connected to all the stores जो जो भी हमारे होते हैं, एंड वहाँ वहाँ पे फाइनल प्रेप होता है एंड देन
राइट। तो सामान का ख़राब होना, इसके लिए कोई टेक्नोलॉजी टूल बनाया क्या आपने?
ये हम जो यूज़ करते हैं वो ब्लास्ट फ्रीजिंग टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, उसमें बैक एंड पे ब्लास्ट फ्रीजिंग करते हैं। तो उसमें टेम्परेचर को क्या होता है कि जब जैसी प्रोडक्ट आपका निकला, समोसा कढ़ाई से निकला, तो उसको इमीडिएटली पचास डिग्री से इसको नीचे लेके आएंगे हम to minus ten, and वो जो ट्रांजिशन होता है इट्स सो फास्ट, तीन चार घंटे के अंदर होता है कि उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होता है।
okay.
तो जो उसका फ्लेवर्स हैं, कलर्स हैं, टेस्ट प्रोफाइल है, वो चेंज नहीं होती है बिल्कुल भी। सेम टेक्नोलॉजी जो आपका ये सफल मटर के लिए यूज़ होती है, आप खाते हैं,
राइट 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 हाँ बिल्कुल खा लें।
pineapple,
या फिर फ्रोज़न चिकन जो भी मिलते हैं हमारे को, उन सब में यही होता है। ये बहुत वेल नोन टेक्नोलॉजी है अभी तो इस टाइम पे फूड एफ एंड बी सेक्टर हाँ
everyone uses it. हमारे बड़े से बड़े South Indian giants use it for sambar and chutney,
सभी यूज़ करते हैं, एग्जैक्ट वड़ा, इडली आजकल सभी यूज़ कर रहे हैं।
because preservatives कोई नहीं डालना चाहता और आइडियली डालने भी नहीं चाहिए। You want to have a food which retains its freshness, nutritional profile without adding any preservative. So this is the only way. Once the product is ready, जैसे ही आपका फाइनल समोसा फ्राई हुआ, then it needs to be consumed the same day.
Right right.
उसके बाद तो देखिए आप उसकी शेल्फ लाइफ कोई वो नहीं।
तो इस सात साल की Entrepreneurship जर्नी में अप एंड डाउन तो बहुत खतरनाक आए होंगे, बताना चाहिए। तो ऐसी मेमोरी जो
देखिए मैंने मैं अ, बहुत कीन नहीं थी Entrepreneurship के लिए, to be honest. I was always, I was happy with my job, I was doing really well, I was traveling and मेरे को जो भी कुछ चाहिए था I could get it because touchwood everything was really great. But, um, I realized after a certain point in time, which is after many years, that Shikhar will never be happy, never, if he doesn't start Samosa Singh. And I, and I also knew eventually that this is a great idea and he should do it. And I was like, okay, let's just do it. करते हैं. But जो business शुरू करने वाले fears थे ना, I think around COVID and during that and maybe before that, every single fear we
क्या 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 फियर थे, मतलब एज Entrepreneur आप बताएं अगर ऐसे चार पांच फियर्स ऐसा करता
सबसे पहले फिर तो पैसा खत्म <laughs> पैसा खत्म होना होता है।
दूसरा फियर ये था कि Business ना चला तो you know consumer का फियर रहता ही है, कुछ गलत हो गया तो कभी कुछ कंप्लेंट आ गई तो।
कंज्यूमर का फियर तो हमेशा ही रहता है एफ एंड बी में स्पेशली कि कब कंप्लेंट आ जाए कुछ, specially it's related to health also, putting inside your body, तो कुछ गलत ना हो जाए, तो वो तो हमेशा ही इट्स एवरी डे अभी तक भी रहता है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए कुछ।
And that's good fear also. It, it ensures that we stay extra careful.
हाँ ऑब्वियस करेक्ट।
कुछ सब कुछ हमने फेस किया। We saw very very bad times, but yeah we sailed through it. बहुत थिक स्किन बन गए अब उसके बाद। सो
कोई ऐसा मोमेंट आया जब आप जिसने आपको रुला दिया हो?
बहुत मोमेंट्स आए।
ये कौन? <laughs> नहीं, बिकॉज ये सब चीज़ें आउट होनी चाहिए, अगर नहीं होगी तो लोगों को पता नहीं चलेगा, लोगों को लगता है Entrepreneurship ऐसा है कि बहुत ईजी है। कोई एक मोमेंट आप सॉलिड मोमेंट।
अभी के टाइम में अगर हम सोचेंगे तो उसको वो छोटे थे, बट उस टाइम पे क्योंकि नया नया स्टार्ट करा था तो बड़ा लगता था। फर्स्ट डे हमारा जैसे आउटलेट ओपनिंग थी एंड कल का इनविटेशन छप गया था सबके लिए। हमारे इक्विपमेंट्स में आधे इक्विपमेंट आए नहीं थे, बहुत गाली गलोच हुई <laughs> वेंडर के साथ। फिर उसके बाद इवेंचुअली किसी और से उठा कर लेकर आए और वहाँ लगा दिया।
नहीं,
फिर अगले दिन सुबह जब ओपनिंग करनी थी शटर जाम हो गया और कस्टमर बाहर वेट कर रहे हैं, शटर नहीं खुल रहा, शटर तुड़वाना पड़ा पूरा।
शटर खुल ही नहीं रहा
नहीं शटर नहीं खुल रहा है, खोली ना उसको पूरा ऐसे ही ऐसे का ऐसा बाहर निकलवाया कि चलो खोल तो लें एटलीस्ट कि हो जाए।
शटर खुलवा तोड़ना पड़ा, मतलब on the day of launch ड्रिल करके।
फिर उसके कुछ टाइम बाद ऐसे और भी इंस्टेंसेस है जिसमें एक वो बॉश वाला इंस्टेंट, हाँ मतलब ऐसे चलते ही रहे थे, मतलब कि जिसमें लगता था कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब
हाँ, बहुत सारे ऐसे ऐसे इंस्टेंसेस थे। उसके बाद फिर फाइनली
पर कभी आपको लगा नहीं कि ये छोड़ देते यार अपनी करेंगे?
नहीं, जैसे अभी कुछ एक इंस्टेंसेस बताती हूँ। जैसे हमने सबसे पहले सब कुछ बूटस्ट्रैप तरीके से किया। जब Shikhar, एक फनी इंस्टेंस है, जब Shikhar मुझे कन्विंस कर रहे थे समोसे के लिए, to we watch a lot of movies, that's the only debuster for us, जो ये थोड़ा सा माइंड इंटेंशनली ऑफ करना Business से। So we went to this gold class movie with our first salary, उससे हम जॉब कर रहे थे। And uh, samosa, because that idea came during job only, and samosa was also a menu make item at the leading multiplex, PVR में था, it was a gold class. Similarly airlines पे हम कहीं पर भी जाते, there also samosa would be served. Any cafe like Bangalore का biggest cafe coffee day वहाँ पर भी था, हर जगह था। सो, हमने सबसे पहले ये सोचा कि ज़्यादा जगह पिक करने की बजाय जहाँ पर ऑलरेडी समोसा है वहाँ पे we should present with our proposal कि ours is a value addition over what you existing get and try it. So I pitched all the multiplexes, I pitched the Cafe Coffee Days team, I pitched, um, the airlines, and after much, much deliberation, because sales has always been my forte, uh, 10 years I just did sales. I mean, I was, uh, leading the sales and leading the sales and business development for a healthcare company.
Complete sales किया आपने।
तो मुझे sales is something that comes very naturally to me. तो I did my best, लेकिन connections ही नहीं थे ना. Food industry, Bangalore में नया, whom do I reach out to in Cafe Coffee Day or Jet Airways at that point in time or Air Asia. Uh, या कॉर्पोरेट ऑफिसेज में, like Bosch for example, one customer came to our outlet, खा के बोलता है वो आई विश मुझे ऑफिस में मिले। मैं कहा तुम्हारा ऑफिस का नाम और एड्रेस बता दो। <laughs> तो ही सेड बॉश में ना हम, he was a very shop floor engineer जिनको रोज़ शाम को चाय के साथ कभी बन मस्का कभी कुछ ऐसे मिलता था। तो once in a week they would get samosa also. तो आई स्टार्टेड पिचिंग, बट किसको पिच करूँ? LinkedIn was not at all active at that point in time. I'm talking about 10, 12 years back, right? Uh, sorry, yeah, 7 years back when this was, idea was there. That first chance was a very tough thing, but we cracked it. So with Inox came, then Bosch came, then Cafe Coffee Day came. Cafe Coffee Day came with just few pin codes, then it came Pan Karnataka. Then slowly other outlets came, then airlines came, Air Asia came, Jet Airways came. Then things started to come in and flow really well. Finally, we got one big order. Bosch ka order was hard.
Bosch, Bosch actually Bosch was one of our first client.
उसके
She mention ना कि वो शॉप फ्लोर क्लाइंट्स को समोसा या स्नैक्स देते थे, and it's a big company जो जिस जहाँ से हमारा आया था। तो, uh, we went there, they called के ठीक है तुम आ जाओ हम स्नैक्स करेंगे, and we were very excited कि ठीक है बड़ा क्लाइंट मिल गया। तब तक सौ समोसे डेली के बना रहे थे, बस सौ दो सौ जो रेस्टोरेंट में बेच रहे थे। Then we went to Bosch, उनका परचेज हेड था, he was a very tough man. तो उस टाइम पे वी डिस्कस्ड विद हिम, पहले तो उसने ज़्यादा हुल नहीं दी कि ठीक है बनाते हो कोई बात नहीं ठीक है। फिर हमने बोला ठीक है गिव अस अ चांस कि हम भी स्नैक्स उस तब तक वो लेते थे कांति स्वीट, आनंद स्वीट्स, ऑल जो बिग बिग वेंडर्स थे।
बड़े बड़े प्लेयर्स थे।
देन वी टोल्ड कि ठीक है एक सम, एक, एक चांस दो। ही लाइक्ड आवर प्रोडक्ट, हमने प्रोडक्ट टेस्टिंग करा दी। देन ही टोल्ड ठीक है चलो ठीक है, दिया चांस। हमारे चार हज़ार लोग हैं, चार हज़ार स्नैक्स के पैकेट आप रेडी कर देना, रेडी कर देना।
पैकेट रेडी करने होते थे।
Then we were about to leave and he told के नहीं रुको रुको एक काम करो, आ, तुम ना आठ हज़ार बना के लाओ। चार की जगह उसने डबल कर दिया सीधा। क्या टेस्ट करना था कि कर भी सकते हैं कि नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली उनमें क्या होता है यूनियन सिस्टम रहता है, अगर एक भी दिन तुमने स्नैक्स मिस कर दिया then they start creating issue.
Because they wanted to test us double challenge. And Bosch पे हमने बहुत बड़ी कैपेबिलिटी पे हमने अपना बहुत बड़ा रिस्क लिया था लाइफ का। जब मैं बॉश की पिचिंग शुरू करी थी, sorry to cut you but I just wanted to set the context कि जब हमने बॉश की पिचिंग स्टार्ट करी थी तब हमें इस पूरे प्रोसेस को, जो Shikhar बोल रहे थे was a tough nut to crack, it took us almost four five months to do it. But जब मैं कंसिस्टेंटली मैं करती रही, एक पॉइंट के बाद मुझे लगा we might get the first chance. And I told SV, I said, uh, the chance that we might get will be at close to 4,000 samosas.
Right.
And he said, fine, but how we will deliver 4,000? उससे पहले हम 250 max to max 500. जो हमारे कुक था उस टाइम, we hired him at the time of R&D stages. And he today, by the way, is our head of our production. His name is Narayan. You should come and meet with him. He has grown with us and he also ha- is now a shareholder at Samosa Singh. So basically, he, he, वो हर बार बोलता, अरे मैडम टेंशन क्यों ले रहे हो, थम्स अप दिखाता मुझे. बट he would say कि नारायण की बातों में मत जा, रियलिटी सोच, कैसे करेगा 4000, मतलब सोच के तो देखो।
Actually this happened after getting the order.
No, I know, but
आपने ऑर्डर ले लिया था उस टाइम पे, सो हमें ऑर्डर मिल गया था कि ठीक है आठ हज़ार, खुश होके निकल गए। उसके बाद वाइल वॉकिंग बैक तब मैंने पूछा था यार हमने ले तो लिया, करेंगे कैसे? क्यों बना तो अभी सौ दो सौ समोसे रहे, आठ हज़ार कैसे बनाएँगे, पॉसिबल ही नहीं।
आठ हज़ार बहुत ज़्यादा होते हैं एक्चुअली।
हमारे पास तो उस टाइम पे आई थिंक दो या तीन कुक थे बस maximum.
बहुत ही कम छोटा कुक थी और किचन भी बहुत छोटी थी, three hundred square feet और ये वो करके।
Kitchen I think it was less than this area. Then she told के मैंने ऑर्डर ले लिया, अब तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या।
सही बात सही बात खत्म सही बात है ऐसे।
बस वहाँ से मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म खत्म हो जाती थी मेरी
तो मेरे को रात को नींद ना आए कि यार क्या कर लिए <laughs> करें क्या। मुझे ये पता था कि इस किचन से तो नहीं होगा, कुछ भी हो जाए इस छोटी सी जगह से। सबसे पहले तो जगह का अरेंज कराओ, इक्विपमेंट्स अरेंज कराओ कि बनाएँगे किसमें बड़ी कढ़ाइयाँ। तो फिर हमारे पास उस टाइम पे पैसे की रिक्वायरमेंट थी कि पंद्रह बीस लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट थी, हमारे पास नहीं था हैंडी कैश, हमने उससे पहले सारा इन्वेस्ट कर दिया था। Then we were one day like हमने एक रिसेंटली उस टाइम पे एक अपार्टमेंट खरीद लिया था यलहंका साइड पे। Then we use to go there on weekends, तो उस टाइम रेडी कराने के लिए।
उसको रेडी कराने के
बट आई थिंक जब स्टार्ट करा था इट वॉज रेडी, तो एक दो तीन दिन ही हुए थे उसको स्टार्ट करे, हमने इनाग्रेशन भी नहीं करी थी। तो वी वेंट देयर, तो एक दिन ऐसी बालकनी में खड़े थे डिस्कसिंग कि यार पैसे का अरेंजमेंट कैसे करें, seven days left, we have to start, दस दिन बचे थे तब। तो then we saw each other and then automatically हाँ कि भाई ये यही एक ऑप्शन है।
automatically अंदर से आया कि कर बट बोलने का हो भी नहीं रहा था कौन पहले बोले क्या करे।
तो मैंने बोला कि ठीक है, I am thinking something, are you also वही सेम ही से सोच रहे हो? फिर शी टोल्ड कि हाँ मैं भी वही सोच रहा हूँ, आई थिंक जो मैं सोच रहा हूँ वही आप सोच रहे हो। फिर मैंने बोला कि घर को बेचना पड़ेगा। शी टोल्ड कि हाँ वो तो ऑब्वियसली और कोई
एंड आई टोल्ड कि ठीक है किसी को बताएँगे नहीं, फटाफट से वापस शिफ्ट हो जाते हैं, बिकॉज लाइक आई सेड ना कि the more you make a noise then ten people will come and tell us oh don't do it, घर क्यों बेच रहे हो, want to make that घर।
तो ऑब्वियसली घर वाले तो मना करेंगे कि क्यों कर रहे हो।
और घर वालों को तो बताया भी नहीं था, वी सिंपली सेड कि ठीक है it's our decision, let's just quickly execute पे डाला,
right.
लकीली दैट टाइम, क्योंकि उस टाइम पे रियल एस्टेट थोड़ा सा डाउन था उस टाइम पे, बट आई थिंक दो दिन के अंदर हमें कस्टमर मिल गया and within three four days deal करके बेच
good ट्रांजैक्शन डन इमीडिएटली।
मतलब जब कोई काम होना होता है मेरे हिसाब से तो वो फटाफट हो जाता है।
हाँ बस हो गया,
एंड मैं ना हमेशा सोचती थी someone who's you know where the properties is just getting built, our apartment was full ready, why would someone buy an apartment which is in our taste? They could buy a fresh one. But the person when they entered, they liked the atmosphere, उनको अच्छी vibes आई. That's what they told me. And it was a full family that they had come और immediately they agreed and the transaction was done. Paradise Biryani पे एक बार uh, they, they met and finally we did something, we closed it दो तीन दिन के अंदर.
दो तीन दिन के अंदर ही अंदर भी क्लोज।
नहीं जब इंटेंशन बहुत स्ट्रांग होता है और चीज़ करने की चाह होती है तो वो ऑटोमेटिकली ऐसा होता है कि सब चीज़ ऑटोमेटिक हो रही है। अगर वो नहीं होनी होगी ना तो फिर वो नहीं होती, फिर छोड़ देना चाहिए, नहीं नहीं हो पाएगी तो उसको छोड़ देना चाहिए।
पहला स्टेप पे
So we took it and हमने फिर लिया घर को। अब वो हुआ, अब जगह कहाँ ढूंढे, टाइम नहीं है क्योंकि हार्डली चार पाँच दिन ही बचे थे।
तो जो हमारी किचन थी उसी किचन के ऊपर एक खाली छत थी। हमने ओनर को बुलाया, अगेन Shikhar आइडिया कि यार तो इसी ऊपर की खाली छत को एक फैक्ट्री बना दे, शेड बना दे।
शेड शेड बनवाया। पूरा छत बेसिकली पूरी बिल्डिंग की छत को शेड बना दे। इक्विपमेंट हम बाय कर चुके थे तब तक, क्योंकि पैरेलल कर रहे थे साथ साथ काम। हाँ, इनफैक्ट मेरे अंदर एक क्वेश्चन आया भी था, आई टोल्ड कि यार मैं बना तो रहा हूँ, अगर उन्होंने डिनाई कर दिया एंड मोमेंट पे क्या होगा? Then she told के नहीं नहीं मैं हंड्रेड परसेंट मैं लेके आऊँगी, डोंट वरी, चाहे कुछ भी हो।
Sleep when we sold the home, everything. That's my department, I told him.
आई ठीक है, मैंने फिर
So finally the shed was ready, everything was done. Then the main question came, how we will make again. मतलब for 4,000, ठीक है, we still figured out a way for 4,000, but 8,000 how we will make? Double the order, कैसे करेंगे सारा?
सुबह के पाँच बजे रेडी हुआ था ऑर्डर।
तो कितने बनाएंगे समोसे? एक, एक कढ़ाई में कितने समोसे बनाएंगे?
नहीं, it took us a lot of time, मतलब ये पूरा स्टेप बाय स्टेप था, क्योंकि 8,000
एक बारी में आई थिंक दो सौ समोसे फ्राई करते रहे बस, और तीन चार कढ़ाइयाँ ले ली थी हमने।
हमारी उस टाइम पे जो कढ़ाई थी, तो उससे एक दिन पहले ये रियलाइज़ हुआ कि आठ हज़ार को लेकर कैसे जाएंगे, डिलीवरी भी तो हमें करनी है, वही जो आपका पॉइंट था।
लेके कैसे
तो हमने एक बहुत ही पुरानी Shikhar ने कोई ओमनी
हाँ, ओमनी वैन ली थी कोई बस ड्राइवर से, तो थर्ड हैंड थी एकदम, बिल्कुल बस चल रही थी। है कोई एक फ्लाईओवर था वहाँ पर, वो रास्ते में मैंने उसको बोला था चल ठीक है ले चालीस हज़ार रुपये मेरे को ओमनी वैन दे दे, मैं वो चला कर घर ले आया था एक दिन पहले ही बस।
थर्ड हैंड भी नहीं, पता नहीं कितनी हैंड हो गई, लाइक। तो हमने सुबह सुबह छः बजे सब ने मिलके आठ हज़ार समोसे उसमें लोड करे और बस भगवान जी का नाम लेके बैठे, स्टार्ट करी।
स्टार्ट करी गाड़ी, देखा पंचर टायर,
एंड ये सच्ची मजाक नहीं है, रियली हैपन।
ओ भाई, ये ऐसे ही होता है एक्चुअली।
उसके बाद हमने सोचा कितनी प्रॉब्लम्स यार, अब भी तो इतनी मुश्किल से घर भी चला गया, फैक्ट्री भी कर दी, सब कुछ कर दिया। चलो सब ने मिलकर फिर भी हमने उस फैक्ट उसको टायर को लगाया कि फैक्ट्री के नीचे ही हुआ कोई नहीं, और उसको हम लेकर चले। हम जस्ट पहुंच के आगे पहुंचे, जस्ट सिग्नल जो बस जैसे ये समझ लीजिए ये ऑफिस है, उससे जस्ट पहले एक सिग्नल था, ये ड्राइव कर रहे मैं साथ बैठे, पुलिस वाले कोई इंस्पेक्टर ने हमें रोक लिया और उसके बाद रोक के बोलते चलो थाने में।
गेट के बस बाहर
क्यों वही रीज़न कह रहे ओमनी वैन में इतनी क्रेट भर रखी है, वाइट बोर्ड क्यों है?
वाइट बोर्ड, कमर्शियल काम कर रहे हो, कमर्शियल व्हीकल नहीं है, हमें कुछ पता थोड़ी होता उस टाइम पे, हम तो ठीक है जो मिला शुरू कर दिया। तो बोलता कि येलो बोर्ड नहीं है, चलो ले चलो इसको अंदर। सामने ही थाना था, उसके सामने ही गेट बॉश का।
हमने बोला सर नहीं ये वगैरह, वो माने ही ना माने ही थाना लेकर चलो गाड़ी। मैंने कहा इसको ले जाओ थाना, गाड़ी दे दो मुझे, गाड़ी नहीं दे सकती मटेरियल के
बिल्कुल
बोले गाड़ियाँ मुझे सामान छोड़ दो, ये इसको आप रख लो वहीं पे, बाद में देखेंगे।
साथ।
तो वो बेचारा वो बोला चलो ठीक है, मुझे लगता है कुछ अर्जेंट ही होगा आपको, तभी हस्बैंड को भेजने को रेडी हो।
मतलब आपने बोल दिया था कि इतना
क्या करूँ, वो मान ही नहीं रहे थे पुलिस, उनको था कि हम भाग जाएंगे। हमने कहा बोला सर अगर आपको बिलीव नहीं होता प्लीज़ व्हीकल दे दो, मटेरियल मत रखो, अभी डिलीवर करके आते हैं, तब तक आप हम में से किसी एक को पकड़ लो, बट कर दो प्लीज़। फाइनली एग्री, कहते ठीक है बाद में करते हैं। चलान ऑब्वियसली लगा वट एवर, वो हमने बाद में फिर उसको येलो बोर्ड भी कराया, पर फाइनली हमने ऑर्डर को डिलीवर किया और वहीं बैठे रहे जब तक हमें एक फीडबैक नहीं मिला।
सबने खा ले लिया।
And that feedback email, oh my God, I still remember, it was such nice feeling कि Everybody accepted it and we were like one of the preferred vendors and now we will get recurring orders every week. And when that came, I still remember first question I asked Shikhar, will we now be rich?
तो,
घर वापस आ जाएगा? बोला Shikhar को मैं घर वापस, will we get that home? And he said नहीं, this is just a capability that we have built because that order didn't give us that much money. It was volumes. So, see, I think are getting better.
तो अभी आप रिच हो गए हो गए?
Experience में तो रिच हो गए हैं, बट पैसे में तो ऑब्वियसली
हाँ।
अभी पैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास का रेवेन्यू आप जनरेट कर रहे हो शायद अप्रोक्सीमेटली, नंबर बताना नहीं बताना डिपेंड है, बट तो आपको क्या लाइफ चेंज हो गई है पूरी एंटायरली, मतलब एज ए जैसे बोलते हैं कि रिच हो गए हम लोग अभी बहुत?
देखिए, रेवेन्यू पे मैं कमेंट नहीं करूँगी क्योंकि बहुत सारे नंबर्स फ्लोट कर रहे हैं, इसमें से सब कुछ सही भी नहीं है, कुछ एक नंबर्स वो है, बट येस हमारा business हमने अच्छे फेज से ज़ीरो से हमने शुरू किया है Abhishek, बिल्कुल एक लेवल पे लेकर गए। सारे बड़े बड़े क्लाइंट्स जैसे कॉर्पोरेट क्लाइंट्स, कैफ़ेज़ और मल्टीप्लेक्सेस, एयरलाइन सबको पकड़ा। एंड business जब बहुत अच्छे से करा था, देन हमें कस्टमर से खुद ही एक फीडबैक आया कि वाई डोंट नाउ, अगर हमें खुद समोसे खाना है तो हम कहाँ से खाएं, क्योंकि या तो आपके मल्टीप्लेक्स में मिलते हैं या आपके एयरलाइंस में मिलते हैं या कैफ़ेज़ में, if I want to try. तो हमने अपने छोटे छोटे आउटलेट ओपन करे और मोस्टली क्लाउड किचन और ऑनलाइन डिलीवरी स्टार्ट करी बैंगलोर में। उसके बाद हमने इन्वेस्टमेंट ली, तब तक हमारी फैक्ट्री भी हमने काफ़ी बड़ी कर दी थी। हमारी 300 स्क्वायर फीट से वो शेड किचन 1500 स्क्वायर फीट से हम 5000 स्क्वायर फीट प्लस में पहुँचे और सब कुछ टचवुड सही था। We had good investors on board, सब कुछ रेडी था for us now to take a bigger step. And in fact I remember we were just having a hearty conversation where he said we got blessed that we chose two industries, entertainment and travel, which is kind of recession proof. People will continue to enjoy movies and travel also. We invested one of the very heavy investments at Bangalore International Airport. वो भी हमने 80 plus company से bid करके we got that spot. We invested very heavily in terms of money because a lot of things are required, जो मतलब some good standards. We got that counter. And when we launched it, just 10 days later, COVID happened. And our entire business, multiplexes were the first ones to shut. Airlines, just after that, all the corporates were forced to work from home.
airlines were also
All the joints like cafes and all were shut. So literally हमारा सारा business overnight, overnight, which was really booming and we were doing really well, came down to zero.
दो साल के लिए,
मतलब एक दिन में भारत बंद अनाउंस हुआ 22 मार्च को,
दो साल के बाद
टोटली ज़ीरो,
टोटली ज़ीरो। और कुछ समझ भी नहीं आया कि क्या करे और क्या वो करे। हमने आई डोंट थिंक इससे ज़्यादा स्ट्रेसफुल टाइम कभी उससे पहले देखा होगा, मतलब फॉर अस की
तो उसके पहले पाँच साल चला दिया था हमने राइट कंपनी
नहीं, पाँच साल नहीं, 2017 में हमने बी टू बी का ये स्टार्ट किया
चार साल,
seventeen eighteen nineteen twenty four four
ट्वेंटी फोर ईयर्स।
और तब तक हम हर जगह पहुंच चुके थे।
पर हम सिर्फ बी टू बी में थे उस टाइम।
बी टू बी हम पैन इंडिया पहुंच चुके थे, हमारे हर मल्टीप्लेक्स पे समोसा पहुंच चुका था। It was doing really well, we were almost at a profitable business venture. Automation करके बी टू सी में शिफ्ट कर रहे थे। बी टू बी भी होता बी टू सी बट हमारा वो पूरा बिजनेस आर्म जो हमारा मेन बिजनेस था बेसिकली वो हमारा ओवरनाइट बिना किसी वार्निंग के ज़ीरो
तो दो साल कैसे सर्वाइव किया फिर? क्योंकि लोगों ने तो बिल्कुल ऑर्डर करना बंद कर दिया था।
हम्म तो उस टाइम पे हाँ क्लाउड किचन्स बिल्ड किए किए ना उस टाइम पे।
नहीं तो हमारा ऑर्डरिंग का था ही नहीं सिर्फ पांच आउटलेट्स थे। बिल्ड करें हमने फ्रॉम स्क्रैच।
हमारी जो मेजर एक्सपेंशन हुई है अभी फिफ्टी क्लाउड किचन्स की during that time he we have done during Covid दो दो ढाई
दो साल में।
हम सिर्फ बैंगलोर में थे।
साल।
जैसे ही लॉकडाउन हुआ हमने अपनी पूरी टीम को बुलाया and that's when you were saying कि sales was of no use. That's when Shikhar strategy came into picture. He called in the entire team कि look now we have to work, nothing, सब कुछ खुद बनाएंगे, we have to open our own small small hubs and enter. तो जैसे लॉकडाउन में we created a demograph analysis, क्योंकि आइडियली क्या होता है किसी को लोकेशन ढूंढनी है तो they will go out and scout. अब हम गो आउट तो कर नहीं सकते थे, तो बैठ कर on the system we created an he created an algorithm कि कितना लोगों का स्पेंडिंग कैपेसिटी है, कहाँ पे कितने आउटलेट्स हैं, कहाँ पे बेटर होगा, और वो हंड्रेड मीटर्स के लैट लॉन्ग के accordingly we open our cloud kitchen जैसे ही लॉकडाउन रिलैक्सेशन हो। And from five outlets we move to fifty plus, and from one city we move to eight cities all throughout.
आप आप तो रियली रियल हसलर लग रहे हो मेरे को खतरनाक वाले।
तो कोई ऑप्शन नहीं थी उस टाइम पे। It was very very tough phase. तो जो आप जो बोल रहे थे ना कि क्या फियर थे, वो यही फियर थे कि अगर क्लाइंट लूज हो गया तो हमारा तो क्लाइंट हंड्रेड परसेंट ही बंद हो गया, अगर बंद हो गया पैसे ख़त्म हो गए कि क्या करें, यू नो पैसे ख़त्म as in there is no revenue at all. I have seen so many businesses जो एक्चुअली फेल हो गए थे बिकॉज उनको लगता था हम क्या करें, सबके साथ यही हो रहा है। बट समहाउ हमारे नेचर ऐसी है, रेजिलियंस इतनी है कि क्या हो गया सबके साथ हो रहा है was not an option for
Actually that time सब फेस कर रहे थे तो सब यही बोलते थे कि ठीक है सभी के साथ हो रहा है, it's okay, it's not a reason कि भाई ठीक है सब डूब रहे तो तुम भी डूब जाओ, but you have to at the end of the day put effort. इतने लोगों को सैलरी दे रहे हो, सबके घर चल रहे थे हमारे उससे, क्योंकि specially we are into a manufacturing, so there almost twenty twenty five people in our company जो चार साल से हमारी कंपनी में थे।
just in the factory.
अब हम ऐसे तो कर नहीं सकते ना, ठीक है बोरिया बिस्तरा बांधो घर चले जाओ, चार साल से हमारे साथ जो लॉयल्टी थी वो किसी काम की नहीं रही। देन वी थॉट कि क्लियरली कि अब कुछ करना चाहिए चेंज, क्योंकि हम लोगों को तो हटा नहीं सकते, क्योंकि उस टाइम पे फायरिंग कर देनी शुरू हो गई थी बहुत ज़्यादा कंपनीज़ की, के क्योंकि कट डाउन करना था सबको। वी वर वेरी क्लियर कि नहीं करेंगे। So that's what she just now told कि हमने फिर सारे प्रोडक्ट इन हाउस बनाने शुरू कर दिए।
अपने घर का अवन वहाँ पे भेजा,
समोसा, पाव, चटनी पहले बाहर से लेते थे, चटनी हमने शुरू कर दी। Then we during that time we launched many other product, chaats launch करे, स्वीट्स लॉन्च करी, तो बहुत इनोवेशन हुई उस उसी टाइम पे।
स्वीट्स लॉन्च करी, गुलाब जामुन एंड
I think we have done maximum innovation, maximum NPD, हमारा नए प्रोडक्ट डेवलपमेंट हुई थी, नया लॉन्चेस हुए थे। तो I think minimum with less, हाँ
मिनिमम टीम थी जो हमारी छोटी लेस टीम थी। We currently also lot of people come and see our team, वो तो इतने से लोग, we actually operate very lean but it's a very strong team that we have, and they are with us, like since I said, from the
सो अभी कितनी बड़ी टीम है हम लोगों के पास?
हमारे कॉरपोरेट में I think we have about 20 people
20 people
in the
and overall in a company including all the front end, back end, manufacturing, I think 100.
एक रिसेंटली बात याद आ रही कि श्री कृष्ण ने भी एक बात बोली थी कि जो व्यक्ति जिस मोमेंट में अगर अपना डिसीजन ले लेता है, क्या बुद्धि से क्या डिसीजन लेता है, कि मतलब कैसी भी परिस्थिति आ रही हो, कैसे भी उस टाइम जो डिसीजन ले लिया, अगर उसको उस टाइम पे डिसीजन जो लिया ना क्षमता, सही डिसीजन, तो ऑटोमेटिकली वो सक्सेसफुल बन जाता है उस टाइम। मतलब आपको डरने की जरूरत नहीं है, सक्सेसफुल बनना ही तो है, बट डिसीजन उस मोमेंट पे लेना है। अब रोज़ रोज़ डिसीजन लेने का मतलब नहीं है।
सही बात,
कोई सिचुएशन आ रही है उसमें आपने अपनी बुद्धि से कुछ भी बात बोल दिया, कुछ काम कर दिया, वो सबसे सही है।
वो सबसे सही होता
जो आप लोगों की जो लाइफ है मतलब। और दूसरी चीज़ मेरे को ये भी समझ में आ रही है कि जो बूट स्ट्रैप बिजनेस करते हैं ना, उनकी स्टोरी बहुत अलग होती है, और जो फंडेड कंपनी, स्टार्टअप कंपनी की जो फाउंडर्स आते हैं ना, उनकी जर्नी बहुत अलग होती है। मतलब मेरे को भी आप लोगों से बहुत सीखने को मिलता है और वो सारी चीज़ें मेरे बिजनेस में इंप्लीमेंट करता हूँ। आप क्या एडवाइस देना चाहोगे लोगों को जो अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं? आप दोनों एक एक एडवाइस आपकी तरफ से।
कि मेरी इस तरफ से एडवाइस तो एक यही है कि लाइक जैसे अभी आपने बोला कि कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना है सबसे पहले पैशन होना ज़रूरी है उस काम के लिए। कि दूसरी चीज़ के you should not keep to both the ways open, कि आज जैसे बहुत सारे लोग होते हैं जॉब छोड़कर बिजनेस करना चाहते हैं, but at the same time वो सोचते हैं कि जॉब भी चलते रहने दो, अगर बिजनेस फेल हो गया तो I have an option to go back. But मेरी हमेशा से ये फिलोसफी रही है कि अगर कुछ करना है तो सब कुछ छोड़ छाड़ के कूद जाओ, देन ओनली आप जब पता होगा कि पीछे कुछ नहीं है तो obviously will move forward only, you will not look back.
right, Right.
तो always go with this approach.
एक फोकस अगर रखा नहीं यार मेरे को यही करना है, अब इसके सिवा ऑप्शन ही नहीं लाइफ में, तो शायद आपका सक्सेस तो तय है। फिर अप एंड डाउन आना, चीज़ें आना, वो तो फिर पार्ट हो गया, और पर्सनल चैलेंज हो गए कि यार ये कर सकते नहीं कर सकते।
वो तो पार्ट ऑफ
मैम आप बताइए, आप क्या कहना चाहते हैं?
नहीं, एक्चुअली ये सच बात है, ये एक डेफिनेटली ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आई थिंक दूसरा पॉइंट कि बहुत ज़रूरी है to from the very beginning have some nice team members या partners with you on that journey. बहुत से लोग ऐसे होते हैं अकेले सब कुछ करने चलते हैं, but you really need that support, क्योंकि अप्स एंड डाउन्स हर बिजनेस में रहते हैं, but team is very important. मैंने कभी भी टीम की इंपॉर्टेंस बिफोर एंटरप्रेन्योरशिप नहीं एक्सपीरियंस की थी जितनी मैं अब करती हूँ। I mean wherever we are it would not have been possible अगर हमारी एक टीम शुरू से हमारे साथ एक कोर उसमें ना रहती। तो choosing the right set of team या right set of partners is equally important for the success और loss of a business.
वैसे एब्सोल्युटली। एक मेरा पर्सनल क्वेश्चन है, सेल्स आप खुद करते थे क्या? मतलब आप
No, nobody else.
हाँ, अभी कोई नहीं, she only
बट वाई, मतलब ये सीईओ ऑफ द कंपनी या CEO of the company same सब काम खुद कर रहे हैं, तो then how they will grow?
That's why I'm not the CEO of the company. He is.
But
<laughs>
नहीं,
but you are
No, you are right. See, सारे काम खुद नहीं करने चाहिए. That is why I said team is important. हमारी कंपनी का जो कोर है, it's actually the production, and that is why production is something which is not done by either him or me. To be is very tough space where you need to build that rapport. I obviously can have a team जो eventually उसको लेकर जाएगी, but before I get there, I need to get a certain level of B2B sales done.
हमारी शुरू से ये मेंटालिटी रही है Abhishek, लाइक I said, आज हम शुरू में ले सकते हैं एक रिसोर्स और उसको मैं सिखाऊं, बिल्ड करूं B to B, but I think अभी जिस टाइम पे हमारी कंपनी है, I first would want to get a business to a certain level and then get a person who could then even eventually run it, because B to B options हमारे लिए बहुत सारी नहीं है। Today as a company we can't supply to every small cafe shop और anything. We have chosen to just select partners, maybe like 5 big companies in, in this space, HoReCa space. So वो 5 कंपनीज हैं ही अपने आप में इतना छोटा universe that I would want to build that. And I think शुरू में जब हमने सब कुछ खुद किया, I still have that, uh, relationship and a rapport build, वो थोड़ा it becomes easier. And yes, आपको अपना एक और वो ईगो साइड में रखनी पड़ती है, because when you do sales for the other person you are just a vendor, and for, for the other person we are just what, samosa vendor.
Right. मतलब मेरे को मेरी टीम बोलती है कि यार Abhishek आप सेल्स मत करो, बिकॉज मेरे तो सेल्स रग रग में है, मैं भी 10-12 सालों से सिर्फ सेल्स ही कर रहा हूँ। और मेरे को मेरी पूरी टीम बोल रही है Abhishek अब आप सेल्स करना छोड़ दो, आप मत करो, आप टीम से करवाओ सारा काम, क्योंकि अब Business को ग्रो करना है हमको, और जितनी जल्दी हम ग्रो कर पाएंगे ना, मतलब जितनी जल्दी आप ग्रोथ पे ध्यान दे पाओगे, अगर आप ही रोज़ एक क्लाइंट से बात करोगे, उससे बात करके जाओगे, मीटिंग करने जाओगे, तो आई थिंक कंपनी के लिए शायद।
ये बिल्कुल सही बात, करेक्ट।
बिल्कुल ये चीज़ बिल्कुल एक्सेप्ट है। Day to day operations and activities should not be led by the senior teams.
एक लेवल पे आके
They should be focused on the strategy, the growth and this. But जो अभी हम बिल्ड कर रहे हैं, it's part of the growth. So that is why.
बट आप तो अब 7 साल हो गए, अच्छा रेवेन्यू भी कर रहे हो आप, फिर आप
No, not B2B. No? B2B, like I said, we started for 3 years. We had a team also was doing it and it was running well. Then B2B was shut. Okay, let's take a very simple example, AirAsia, okay? I used to work with AirAsia. I used to supply them the samosas. It was doing well. Now AirAsia doesn't take samosas anymore because the alignment of the airlines has changed so well कि number of seats are increased. कोई भी खुद की wastage नहीं रखना चाहता, correct? Nobody wants to have the food that is not sold and wasted. What they want is वही packaged food, गरम पानी डाला, ready and eat, right? So it's a very tough thing. And now as a company, we have decided, do we need to go to that space? No, because मैं आज इतना effort डालूंगी, the return I'll get is maybe like what, 5-6 orders versus what I used to get initially was like huge orders because it was a mandate to serve food, snacks.
पहले
So it's a conscious decision where we want to focus, which B2B channel and whom to target to.
एब्सोल्युटली। नेटवर्किंग कितनी इंपॉर्टेंट है Business को ग्रो करने के लिए?
बोलते हैं ना, क्या होता है, your network is your net worth.
Network
So
होता है क्या? मतलब मेरे को, मुझे नहीं लगता मतलब ऐसा होता है।
on
it depends basically. Sometimes networking is useful, but sometimes it's of no use. It depend upon whom you are dealing.
मेरे को तो ऐसा लगता है जब भी जरूरत पड़ती है तो सामने वाला आदमी काम ही आता है, अननोन आदमी ही आपकी हेल्प करता है हमेशा, मुझे ऐसा लगता है। आपका क्या कहना है इस पे?
मुझे लगता है इस केस में क्या होता है, जो ज़्यादा पर्सनली जो बहुत क्लोज होते हैं उसमें I think you are right, उसमें ये इशू आता है। एक फर्स्ट रीज़न तो ये होता है कि यू आल्सो थिंक दो तीन बार कि उससे हेल्प के ना लूँ, because you are a friend, good friend to that guy.
बात
And दूसरा वो भी तुम्हें कहीं ना कहीं टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं, ठीक है दोस्ती तो है, कर दूंगा कल, कर दूंगा परसों कर दूंगा, तो उस सेंस में आई थिंक वो डिलेज होते होंगे। क्योंकि आजकल क्या है कि आज तुम किसी को कुछ दे रहे हो तो लेने का भी एक्सपेक्ट करोगे, it's not like you can always keep giving.
बिल्कुल राइट।
तो अगर दोनों को दिख रहा होगा कि हाँ भाई उससे मुझे फ़ायदा है, इसको उससे फ़ायदा, तो देन हेल्प कम्स इन।
तो आप पैसा वैसा तो आप कमा ही रहे हो, आगे का क्या प्लान है लाइफ?
सी अभी तो स- जिस प्लान के साथ Samosa Singh शुरू किया अभी तो वो फुलफिल नहीं हुआ है। We have to make it a pan India brand. We have to enter global markets. तो अभी another B2B that we I am building on or we are building on together is actually uh, exports uh, frozen. So we are building on it, taking it there. तो अभी तो उसी पे ही फोकस है कि Samosa Singh को एक पैन इंडिया ब्रांड बनाना है, पैन वर्ल्ड लेकर जाना है, बिकॉज अभी कुछ दिन पहले भी देयर वाज एन आर्टिकल कि यूके में people are preferring samosas over cookies and other things. It has actually has become a international snack. तो it needs to get to that focus. And it is
तो अभी तो लॉन्ग वे टू गो है आई गेस।
बहुत
it is, it is just a beginning actually. It's a start है.
वापस भगवान कृष्ण ने एक बात और बोली कि संघर्ष ही जीवन है, मतलब वही है।
और है है।
पर लोग इसको मानते हैं कि अरे सुख सुविधा है, घर मिल जाएगा, गाड़ी मिल जाएगी तो हम मस्त रहेंगे। बट जब लास्ट में आप अध्यात्म में जाते हो, शांत से बैठ जाते हो, वो सुख है। बट स-, जीवन एक संघर्ष है, तो वो लोग समझ नहीं पाते कि ये तो थ्रू आउट लाइफ है। क्योंकि आजकल नहीं बोलते कि कुछ इन्फ्लुएंसर आते बात करते हैं चालीस में रिटायर्ड हो जाओ, पचास में रिटायर्ड हो जाओ, क्या करेंगे मतलब चालीस पचास में रिटायर्ड होते लोग,
हम कभी ऐसे रिटायर हो पाएंगे? I mean let's just assume कि Samosa Singh gets to that और हम एक लेवल पे कर
आई थिंक ये जो सोच है कि एक टाइम बाद आकर I will retire and I will do the best,
मतलब कितना करेंगे, मतलब तो उसका कोई एंड नहीं है। चलिए मतलब कि करते जाए चौबीस घंटे भी करेंगे तो भी कोई एंड नहीं है।
क्योंकि बिजनेस में you are dependent so much on third party, third factors, इतने एक्सटर्नल एवेन्यूज हैं, आप नहीं रुक सकते हो।
राइट,
तो तब हमने रियलाइज़ किया कि नहीं यार, इस इस भेड़ चाल में नहीं चलना, let just take it slow, enjoy, do step by step and then मतलब जस्ट ले चलते चलो।
प्रोसेस को तो एंजॉय करना ही पड़ेगा। Let's play the buzzer round, ठीक है। पहला क्वेश्चन है the favourite fish of Rajasthan dish.
अच्छा
मैं नहीं, मैं सुनना चाह रहा था क्या बोल रहा।
फिश बोले आप।
दाल दाल बाटी चूरमा।
Very good. Name of any three movie where food was the hero. Hmm.
Chef Tarla, the latest movie that has just come.
हाँ।
Chef Tarla.
Tick tick one, tick tick two, tick tick three, tick tick four.
मन ही मन करो टिक टिक, मेरे को ढूंढ सोचने तो there are so many movies.
चलो दो तो बता दिए,
नहीं, एक और बतानी जरूरी है, नहीं तो गिफ्ट नहीं मिलेगा आपको।
चलो सोच लास्ट में बताएंगे।
हाँ हाँ
कौन से ऐसे थ्री ब्रांड्स हैं जिन्होंने सेलिब्रिटी को छोड़कर Entrepreneur को ब्रांड एम्बेसडर चुना?
बड़े टफ क्वेश्चन पूछ रहे हो।
Next question, three Indian films which crossed thousand crore.
Indian बता ही देंगे। बाहुबली?
बताओ, तीन बताओ, आप बोलते हैं।
नहीं ये सही है।
हाँ सही है।
अरे अभी जो लेटेस्ट हम देख कर भी
हाँ मैं वही, मेरे को
बताओ, आप इतनी मूवी
आए थे।
नाम ही तो नहीं याद आ रहा है।
देखते हो, आपको याद।
ये अपना वो, अरे यार के जी एफ, के जी एफ करेक्ट है, दोनों पार्ट हो गए तीन।
हाँ राइट, हाँ दोनों बार। <laughs> ये तो आपने वो बता दिया कि बच्चे को पूछा कि पानी में रहने वाले पांच जानवरों के नाम बताओ। मेंढक, मेंढक की मम्मी, मेंढक के पापा, मेंढक के दादा, मेंढक की दादी। अब लास्ट है, three famous Indian food restaurant with world wide franchises.
चलो पंजाब ग्रिल, संजीव कपूर का येलो चिली,
हम आपको आंसर देंगे बाद में।
सॉल्ट, सॉल्ट, सॉल्ट करके एक है।
ये सॉल्ट,
हाँ सॉल्ट है,
बीकानेर वाला भी है।
राइट, अब याद आया।
अब याद आया, वो वाली डायरेक्शन में सोचा ही नहीं।
<laughs>
<laughs>
रैपिड फायर में खेलते हैं अपन। What is the best gift you have ever received after you stepped into an entrepreneur role?
A very delightful customer recently sent me croquet, वो हाथ से क्रोशिया नहीं बनाते, ऑफ समोसा एंड चटनीज।
हाँ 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 क्या बात है,
मतलब उसने क्रोशिया से बुनकर समोसा और रेड चटनी और ग्रीन चटनी भेज।
right. What you would order to eat if you if you have only 24 hour to live except samosa?
रबड़ी जलेबी।
मैं दूध में खुश हूँ।
आपका फेवरेट।
<laughs> मैं दूध में खुश हूँ।
हाँ?
Who is your all time favourite celebrity crush? Both. कोई भी नहीं है, इतनी मूवीज देखते हो आपने बार बार।
See, there are a lot of inspiration I draw, but I like, um, again, वो सारे, it should be your favorites, but yeah, I like Sylvester Stallone.
जी।
वो तो मेरा फेवरेट है, वो बन गया अब।
If not the food industry, कौन सी इंडस्ट्री में आप Startup करते हैं? आप क्यों करते हैं? आपको तो करना ही नहीं था ना।
मैं तो करती ना, अब करना है।
<laughs> आपको करना ही नहीं था आपको तो। मनी और स्किल्स क्या चूज करोगे आप लोग?
मनी
पर स्किल्स नहीं होगी तो मनी नहीं आएगा ना। स्किल्स नहीं होगी तो <laughs>
मनी तो है तो स्किल्स बाय करेंगे।
<laughs> बाई कर लेंगे।
नहीं, अब तो ये Entrepreneur की लैंग्वेज बोल रहे हो आप, मेरे को लग रहा है।
नहीं, एक्चुअली सच्ची मनी इज इम्पोर्टेंट, पता है।
चलो sir, thank you so much for thank you for coming in this show.
ओह, pleasure, pleasure, बहुत मज़ा आया एक्चुअली, काफ़ी इंटरेक्टिव था।
Thank you ma'am.
नहीं, मैं कहती मुझे इस आइडिया नहीं था कि it would be so interactive, otherwise we could have planned it in a little with Samosa Singh outlets and everywhere, but it was really.